गाईस मोर के आउसे पीकर मोरनी कर भी होती नहीं होती यह बात बे बुनिया थे और कई से भी सच नहीं है क्योंकि इस बात के वेद्णानिक पक्षी को देखे तो हम पाएंगे कि हर जीव प्रजनन के लिए मिलन करते हैं वेदनानी कहते हैं कि मोर और मोरनी का मिलाब भी किसी आम पक्षी की तरह ही होता है। हाला कि वे काफी गुप्ट तरीके से मिलाब करते हैं जिसके कारण है दुरुशे दिखने को कम मिलता है। प्रकुर्टी में प्रजनन के लिए मिलाब आभशक हैं इसके बीना अंडे का निशेचन संभव नहीं। मोर सही सभी पक्षी लोकल कीस के जरिये प्रजनन करते हैं जिस समय इनका मिलाब होता है। तो चलो मोर के बारे में कुछ जिल्चस्प बाते हैं। इंग्रेजी में मोर को पिकॉक, मोरनी को पिनहें और एक साथ इने पी फॉल कहा जाता है। विश्व में इनकी तिन प्रजाती पाई जाती हैं। भारतिय मोर, हरे मोर और कॉंगो मोर। भारतिय मोर लुपत प्रह है या भारत की राष्टिय पक्षी है। श्रीप भारतिय मोर के पास सुंदर पंख होते हैं। मोर एक सर्व हरी पक्षी है। वह कीट, बोदे और छोटे जानवर को खाता है। मोर आईसा पक्षी है, जो ज्यादा उचाहित तक और लंबी दूरी तक नहीं उड़ सकता। आज के वीडियो में बस इतना ही। गाइज जो वीडियो आच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में। जयाएं। पर जो वीडियो में।